नहीं तो मैं उनको गाली दे देती। शक्तिपुत्र_महाराज ये धब्बा है, वो अपनी दाढ़ी के घमंड में पड़ा रहता है, घुमाता रहता है ना, कसम से।
जी।
उनमें दम भी तो होना चाहिए स्वीकार करने के लिए, उसके लिए जिगरा चाहिए।
धाम को लेकर के आज हमारे बीच में है pandokhar_dham की बेहद प्रिय भक्त shuman_chorasiya। apki_jan_adalat_news में आपका स्वागत है।
जय श्री राम
सुमन जी, बीच में एक ऐसा दौर आया जब शक्तिपुत्र_महाराज करके हैं, आए दिन उनकी तरफ से कमेंट आए हैं गुरुजी के खिलाफ, शायद आपने देखे भी होंगे।
जी। मैंने देखा है, देखा ही नहीं। अगर गुरुजी महाराज अगर यहाँ से आदेश करते यूट्यूब पे या अपने दरबार में बैठ के भी थोड़ी सी भी आदेश करते ना, उस उनकी तो, तो मैं बता रही हूँ, मैं अपनी बता रही हूँ, मैं तो एक लेडीज़ हूँ, मैं उनकी ऐसी ऐसी गाली देती ना उनको ना, तो उनके जितने सर और दाढ़ी में बाल नहीं होते ना, उतनी तो मैं उनको गाली दे देती।
जी।
ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि गुरुजी हमारे महाराज जी सीधे हैं, कुछ बोलते नहीं हैं, अपने शिष्यों को मना भी कर रखा है कि फिर हमारे और उनको में फ़र्क क्या रह जाएगा।
हम्म
तो इसका मतलब ये थोड़ू नहीं कि वो कुछ भी बोलते जाएंगे, कुछ भी करते जाएंगे। अरे किसी चीज़ की मर्यादा रखो, क्षमता रखो, सीमा रखो। यानी कि ना तुम्हारे अंदर क्षमता है, सीमा है, मर्यादा है, ना आपके शिष्यों में है।
हम्म
तो ऐसे गुरु का क्या मतलब बनता है?
हम्म
ये गुरु हैं, ये तो गुरु गुरु के नाम से ये शक्तिपुत्र_महाराज ये धब्बा है।
जी।
और इससे ज़्यादा अगर मैं कुछ बोलूँ तो बहुत कुछ बोल सकती हूँ, लेकिन कोई बात नहीं। गुरुदेव महाराज कहते हैं कि ऐसे नीच और कुपुत व्यक्ति के वर्ड अगर हम भी बोलेंगे तो फिर हमारे उनके में ज़्यादा फ़र्क नहीं रहेगा।
हम्म
लेकिन उन उनकी बराबरी तो हम बोलेंगे भी नहीं और बोल भी नहीं सकते, क्योंकि वो तो बिल्कुल ही गिरे हुए इंसान हैं।
हम्म
जितनी भी इनकी निंदा करें कम है, क्योंकि गुरुदेव महाराज के बारे में, pandokhar_dham के बारे में, यहाँ के शिष्यों के बारे में वो लोग जैसे भी कमेंट करते हैं बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है।
हम्म हम्म
लेकिन अगर एक दिन भी गुरुजी महाराज आदेश दे ना, तो मैं बता रही हूँ, ऐसे ऐसे गाली दे दे ना, उनके कानों से खून आ जाए। क्योंकि उनको अब ये लगने लगा है ना, अभी तो हम थोड़ी सी शुरू बस बस किए हैं और नॉर्मली हल्का फुल्का जो हमसे बन रहा है हम वही बोल रहे हैं, जो कि गुरुजी का आदेश नहीं है।
हम्म
बस हम नॉर्मली जो कुछ बोल दे रहे हैं कि चलो ठीक है, लेकिन जिस दिन आदेश हो गया वो वो लोग ये इतना ज़रूर समझ गए हैं कि तो पता ही है उनको, बस एक वो जताता नहीं है, वो अपनी दाढ़ी के घमंड में पड़ा रहता है, है वो जो टुनटुनू घुमाता रहता है ना, कसम से उसके ऊपर तो इतना खुंदुक आता है। गुरुजी महाराज कुछ कहते भी नहीं, फिर भी इनको छेड़ता रहता है, छेड़ता रहता है। ये क्या मतलब बनता है? अरे एक गुरु दूसरी दूसरे गुरु की तारीफ करो, चलो कोई चीज़ नहीं अच्छी लग रही है तो वो चीज़ इन गुरुजी से डायरेक्ट बात कर लीजिए कि हाँ मुझे ये चीज़ नहीं अच्छी लग रही है, या चीज़ चेंज करिए। तो इसके इसका क्या मतलब है? तुम निंदा शुरू कर देते हो, बुराइयां शुरू कर देते हो, कमेंट शुरू कर देते हो। आप डायरेक्ट हमारे गुरुदेव महाराज से बात करिए।
बिल्कुल
इसका ये मतलब नहीं है कि आप कमेंट करो, गलत गलत वर्ड बोलो, गंदे गंदे वर्ड बोलो। इधर के भक्त भी बोलना चाहते हैं, बस हम लोग बोलना नहीं चाहते, यहाँ के भक्त बोलना नहीं चाहते, क्योंकि गुरुजी महाराज को अच्छा नहीं लगेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। shuman_chorasiya जी, आपके गुरुजी ने भी एक चैलेंज किया है कि वो खुले दरबार में आमने सामने टीवी चैनल के और अधिकारियों के बीच बोलने के लिए तैयार हैं, तो वो वो चैलेंज शायद स्वीकार भी नहीं कर पाए अभी तक।
तो उनमें दम भी तो होना चाहिए स्वीकार करने के लिए, उसके लिए जिगरा चाहिए, और वो जिगरा उनमें है नहीं।
हम्म
बस वो दाढ़ी अपनी हिला सकते हैं, उस उनमें जिगरा कुछ नहीं है। वो बस भौंक सकते हैं, कुत्तों की तरह इधर उधर भौंकते रहते हैं ना, या कभी वो भौंकते रहते हैं, कभी उनके शिष्य भौंकते रहते हैं। उनमें कोई जिगरा नहीं है। उसके लिए जिगरा चाहिए, दिल चाहिए, वो चीज़ उनके अंदर तो है ही नहीं है।
तो कहीं ना कहीं ये हाईलाइट होने के लिए ऐसा बोलते हैं क्या?
हाईलाइट होने के लिए क्या, गुरुजी के थ्रू वो हो गया थोड़ी बहुत, हो गया थोड़ी बहुत, क्योंकि उसको तो यही चाहिए था।
हाँ
वीडियो देखना बंद कर दो, उसके चैनल्स खोलो ही मत। ये तो चाहता है कि हम गुरुदेव महाराज के थ्रू हाईलाइट हो जाएं, उसको करो ही मत।
बिल्कुल बिल्कुल। तो shuman_chorasiya जी apki_jan_adalat_news के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में हमारे साथ बनी हुई थी। तो shuman_chorasiya जी, आप pandokhar maharaj की कैसे इतनी बड़े प्रशंसक हुई आप, उनको क्या क्या अच्छा लगा आपको pandokhar maharaj का?
अच्छा लगने का तो बहुत कुछ अच्छा लगता है, लेकिन सबसे अच्छी बात तो ये है, गुरुदेव महाराज में मैंने देखा है यहाँ गरीब हो, अमीर हो, छोटा हो, बड़ा हो, या शहर से आया है या गांव से आया है, गुरुदेव महाराज में कोई भेदभाव नहीं है।
हम्म
सबको एक नज़र से देखते हैं, चाहे कैसा भी हो। उनमें हम तो यही कहते हैं उनके अंदर भोले बाबा का वास है, क्योंकि वो थोड़ा सा सख्त भले हैं, ज़रूरत पड़ने पर सख्त हो जाते हैं, लेकिन वो भोले बाबा, भोले भंडारी है बिल्कुल।
हम्म
नर जैसे एक नारियल होता है, ऊपर से सख्त होता है, अंदर से नरम होता है, तो गुरुदेव महाराज हमारे वो है, जहाँ शक्ति की ज़रूरत पड़ती है वहाँ सख्त हो जाते हैं हमारे अच्छे के लिए, और जहाँ ज़रूरत पड़ती है वो बिल्कुल नरम हो जाते हैं नारियल की तरह।
हम्म।
लेकिन गुरुदेव महाराज बहुत अच्छे हैं।
अच्छा, shuman_chorasiya जी, कोई ऐसा बड़ा चमत्कार बताएंगे जो यहाँ होने से लोगों को लाभ मिला हो, आपके ध्यान में हो?
और जी, हमारी बहन है जिसको डॉक्टर ने कैंसर बोल रखा था, और उसके बाद उससे पहले उनको
हम्म हम्म
कोई अंदरूनी बीमारी थी, तो डॉक्टर ने वो कम से कम दसों डॉक्टरों ने बोल दिया था कि इनका बच्चेदानी का ऑपरेशन होगा, बच्चेदानी निकल जाएगी।
हम्म हम्म
तो जिसकी वजह से हम लोग बहुत टेंशन में थे, क्यों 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 बहन के बेटा नहीं है, चार बेटियां ही हैं, इस वजह से हम लोग बहुत परेशान थे।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हमने मुंबई से, बहन हमारी मुंबई शादी हुई है बहन की, तो मुंबई से आई बहन, हमने दिखाया भी गुरुदेव महाराज को।
हम्म
गुरुदेव महाराज ने ग्यारह दिन रुकने के लिए बोले।
हम्म
ग्यारह दिन में बहुत कृपा हुई pandokhar_sarkar की, हाथीवान महाराज की।
हम्म
हमारी बहन ग्यारह दिन के बाद से यहाँ से हमारे साथ गाजियाबाद गई, उसके बाद मुंबई गई।
हम्म
जाने में आने में गांव होके गई, इसलिए दो महीने लग गए। दो महीने के बाद हम रिपोर्ट निकलवाए। पहली पहला रिपोर्ट तो कैंसर नॉर्मल।
हम्म
यहाँ आने की पहले, हालांकि मैं इस बात के लिए सॉरी बोलती हूँ गुरुदेव महाराज से, अभी तक हम रिपोर्ट जमा नहीं कर पाए हैं, क्योंकि गुरुजी कहते हैं कि अगर आपकी रिपोर्ट अच्छा हो तो आप पहला और लास्ट दोनों रिपोर्ट जमा करो।
हम्म हम्म
हम पहला तो जमा किए हैं लेकिन दूसरा नहीं कर पाए हैं। फिलहाल तो हम बहन से मांगे भी हैं कि आप जब भी गांव आओ तो हमें रिपोर्ट ला के देना, हम उसकी फ़ोटो कॉपी करवा के गुरुदेव के यहाँ जमा करेंगे।
हम्म हम्म
तो उसकी पहली तो रिपोर्ट कैंसर की नॉर्मल आई।
हम्म
दूसरी सबसे अच्छी खबर ये है, हमारी बहन का ऑपरेशन हुआ जिसमें बस ट्यूमर ट्यूमर रसौली निकली।
हम्म
हम यहाँ आने से पहले कम से कम एक दो डॉक्टर नहीं, कम से कम बीसों डॉक्टरों ने पूरा ऑपरेशन बोला था।
हम्म
लेकिन अभी दो महीने पहले अभी ऑपरेशन हुआ है, दो महीने भी नहीं पूरे हुए होंगे, डेढ़ महीने हुए होंगे, जिसमें बस रसौली ही निकली है। मेरी बहन दोबारा माँ बन सकती है और हम उम्मीद भी करते हैं गुरुदेव महाराज की कृपा हो जाए, एक मेरी बहन को बेटा हो जाए।
बिल्कुल, shuman_chorasiya जी ने सबसे बड़ा चमत्कार pandokhar_dham का वो इस समय हमारे साथ बनी हुई हैं। shuman_chorasiya जी, उनके लिए क्या जवाब देना चाहेंगी जो कहीं ना कहीं जो pandokhar_sarkar के नियम है वो फॉलो नहीं कर पाते हैं, तो कई लोगों के काम भी नहीं होते, ऐसा लोग कमेंट करते हैं?
नहीं देखो, उनके लिए तो मैं यही कहूँगी, या तो वो लोग कोई बदमाशी कर देते हैं, और उनकी बदमाशियों में क्या है, जैसे गुरुजी को फॉलो करो, जैसे गुरुदेव महाराज जी कहते हैं उनके नियम जो हैं वो नियम फॉलो करो।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद उसके साथ साथ तो अपने चरित्र भी तो सुधारो।
हम्म
एक बात बताओ, वो कहते हैं ना हाथ में माला, कोई ऐसी कहावत है जिन लोगों को, कुछ लोगों को पता होगा या सर्च मारोगे तो आएगा।
हम्म हम्म
तो अगर इस तरीके से धाम में या या कोई भी उपाय करते हो, हमारे ख्याल से सक्सेस नहीं है, तो उनका तो काम बिगड़ना ही बिगड़ना है।
हम्म हम्म
हर तरीके से शुद्ध रहो, माइंड फ्री रखो, रिलैक्स रहो, और उसके बाद नियम फॉलो करो गुरुदेव महाराज का, इस धाम का नियम फॉलो करो, क्यों नहीं होगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होगा, टू हंड्रेड परसेंट होगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो आज apki_jan_adalat_news के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में हमारे साथ हमारी गेस्ट shuman_chorasiya बनी हुई थी। तमाम सवालों को लेकर उन्होंने जवाब दिए हैं। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में लिखिए। जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
इतना ही, मिलते हैं दूसरी खबर में। आपकी।